Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 14.1 का क्वेश्चन नंबर 2। 14.1 एक्सरसाइज ओल्ड NCERT की है और न्यू NCERT की ये 13.1 एक्सरसाइज है। तो क्वेश्चन में क्या बोला है बच्चों? क्वेश्चन में बोला है consider the following distribution of daily wages of 50 workers of a factory. क्या दिया है हमारे पास? 50 वर्कर्स हैं फैक्ट्री के और उनकी डेली वेजेस हमारे पास दी है, मतलब डेली उनको जितना जो है रुपीस मिलते हैं, जो मजदूरी मिलती है वो हमें गिवन है। और हमें क्या निकालना है? Then find the mean daily wages of workers of the factory by using a appropriate method. तो इसमें बोला है कोई सुटेबल मेथड यूज करते हुए मीन निकालो डेली वेजेस का। और जो डेटा है वो इस तरह से है, डेली वेजेस इन रुपीज। देखो जो डेली वेजेस मिलती है 500 से 520 रुपीज वो 12 वर्कर्स को मिलती है। और वैसे ही 520 से 540 के बीच में जो वेजेस मिलती है वो 14 वर्कर्स हैं। और 540 से 560 के बीच में जितने वर्कर्स को ये रुपीज मिलते हैं वो 8 हैं। वैसे ही 560 टू 586 एंड 580 टू 610। तो अब हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है मीन डेली वेजेस, मतलब हमें मीन निकालना है इस क्वेश्चन में। ओके बच्चों, सो आई होप आपको ये जो मैंने पढ़ा ये समझ आया होगा। तो अब मैं जो लिखने जा रही हूँ वो ध्यान से देखना। देखो सबसे पहले तो हमारे पास क्या दिया है बच्चों, हमारे पास दिया है डेली वेजेस। डेली वेजेस जो उनको डेली मजदूरी मिलती है। तो पहले हम लिखेंगे डेली वेजेस। और ये जो डेली वेजेस है बच्चों ये क्या है हमारे पास? ये है क्लास इंटरवल्स। तो आप इसको सी आई लिख सकते हो, क्लास इंटरवल। ओके, तो पहला क्लास इंटरवल क्या है हमारे पास? 500 टू 520। ओके, और दूसरा क्या है? 520 टू 560, 40, सॉरी ट्वेंटी, ट्वेंटी का डिफरेंस है बच्चों। 540 to 560, then 560 to 580 and 580 to 600। ये हमारे पास जो है वो डेली वेजेस का रेंज दिया है कि इतने इतने रुपीस के बीच में। अब हमें दिए हैं नंबर ऑफ वर्कर्स।
Number of workers, workers मतलब इनको हम लिखते हैं एफ आई। तो फ्रीक्वेंसी क्या है? 500 520 के बीच में कितने वर्कर्स गेट करते हैं वेजेस? 12। और 520 और 540 के बीच में गेट करते हैं 14। 540 और 560 के बीच में है 8, और 560 580 के बीच में है 6, और 580 और 600 के बीच में है 10। ओके बच्चों, तो अब इसके बाद बच्चों अब हमें सॉल्व करना है ये क्वेश्चन, और मैं ये क्वेश्चन आपको स्टेप डेविएशन मेथड से सॉल्व करवा रही हूँ। ओके, तो सबसे पहले तो हमें क्या निकालना पड़ेगा अब, एक्स आई। और एक्स आई क्या होता है बच्चों? मिड पॉइंट होता है। मिड पॉइंट बोल सकते हो आप इसको, मिड पॉइंट। किसका मिड पॉइंट? या क्लास मार्क, मिड पॉइंट या क्लास मार्क। और मिड पॉइंट रहने देना आप, क्लास एक्स आई ही लिखना, लंबा चला जाएगा बहुत। एक्स आई, एक्स आई क्या होता है? जो क्लास इंटरवल्स होते हैं उनका ये मिड पॉइंट होता है। तो इसको निकालने के लिए, एक्स आई को निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इन दोनों जो हमारे पास ये इंटरवल्स हैं, ये लोअर लिमिट और अपर क्लास लिमिट जो है, इनको जब हम प्लस करते हैं और 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो है हमें मिलता है एक्स आई। तो 500 और 520 को प्लस करेंगे तो 1020 बनेगा। अब इसको हम डिवाइड करेंगे तो टू फाइव ज़ा टू वन ज़ा और ज़ीरो, तो इसका एक्स आई आ गया बच्चों हमारे पास 510। ओके, अब दूसरा निकालेंगे। दूसरे में भी 520 प्लस 540 अपॉन 2, ये हो जाएगा हमारे पास 1060। ओके, 1060। तो 1060 के लिए अब इसको भी कितना हो जाएगा बच्चों हमारे पास, इसके लिए हमारे पास आ जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, थ्री टू ज़ा और ज़ीरो, तो ये आ गया बच्चों हमारे पास 530। अब देखो ये दो निकाल दी हमने। जब हमारे पास दो स्टेप्स आ जाते हैं तो इनके बीच का डिफरेंस ऑब्जर्व करके हम आगे वाले एक्स आई निकाल लेते हैं। तो अब 510 और 530 के बीच में 20 का डिफरेंस है। तो अब हम क्या करेंगे, अब आगे वाली जो वैल्यूज बनानी है, जो एक्स आई बनाने हैं, उनमें 20 20 प्लस करते जाएंगे। तो 530 में अगर हम 20 प्लस करते हैं तो आगे वाला स्टेप में एक्स आई आ जाएगा 550, और फिर 20 प्लस करेंगे 570, और फिर 20 प्लस करेंगे तो इसका एक्स आई आ गया 590। ओके बच्चों, तो ये, ये था हमारे पास क्वेश्चन। ओके, तो क्वेश्चन को अब, अब इसको हम सॉल्व करेंगे। 590 है ये, ये आ गया हमारे पास। अब इसके बाद देखो एक्स आई, एक्स आई तो हमारे पास आ गया, लेकिन अब हमने निकालना है, मैं करवा रही हूँ स्टेप डेविएशन मेथड, और उसमें हम बनाते हैं बच्चों यू आई। क्या बनाते हैं? यू आई। और यू आई कैसे बनता है? यू आई होता है एक्स आई माइनस ए और अपॉन एच। एच मतलब जो हाइट होती है इनके बीच में जो डिफरेंस होता है, मैं अभी समझाती हूँ कैसे होता है। तो सबसे पहले तो हमें ए निकालना है। यू आई निकालने के लिए सबसे पहले क्या निकालना पड़ता है? ए। ए होता है अज्यूम, अज्यूम करना पड़ता है हमें, एक्स आई में से कोई एक वैल्यू अज्यूम करनी है। तो देखो अगर आपके पास डेटा जो है, जो क्लास इंटरवल्स हैं वो वैल्यूज है, अगर वो ऑड नंबर में है तो आप ए जो है वो इजीली निकाल सकते हो। कैसे? जो आपके पास वैल्यूज है उनको आधा कर लो, आधा मतलब उसका देख लो, आधा ऊपर, जैसे टू ऊपर आगे और वैसे टू डिजिट नीचे आगे, तो बीच में हमारे पास ये वैल्यू बच गई। तो आधी वैल्यू ऊपर आधी नीचे, बीच की वैल्यू जो बचेगी वो बन जाएगा बच्चों आपके पास ए। तो that means आपके पास ए क्या बन गया? 550। ये 550 आपके पास ए आ गया। ओके, तो अगर ए आपके पास 550 है, अब हम यू आई निकालने के लिए क्या करेंगे? एक्स आई माइनस ए। अब देखो X I minus A, X I हमारे पास क्या है? 510 और ए हमने क्या लिया? 550। तो जब हम इनको माइनस करेंगे, 510 माइनस 550 लिखेंगे, तो देखो हमारे पास 550 जो है बड़ा है, 510 छोटा है, तो आपके पास माइनस फोर्टी बचेगा। ये बच गया माइनस फोर्टी। ओके, अपॉन ये आ गया X I minus A, X I minus A आ गया माइनस फोर्टी। अब चाहिए हमें एच। तो एच बच्चों क्या होता है, ये जो हमारे पास इंटरवल्स होते हैं इनका वर्टिकली जो डिस्टेंस होता है उसको एच बोलते हैं। हॉरिजॉन्टल नहीं लेंगे, वर्टिकल डिस्टेंस लेंगे। तो वर्टिकल डिस्टेंस इन, इन इंटरवल्स के बीच में देखो वर्टिकल डिस्टेंस 20 20 का है, तो इसका मतलब जो हाइट है हमारे पास वो कितनी बनेगी बच्चों, 20 बनेगी। तो एच हमारे पास होगा 20। एच हमारे पास कितना आ गया, 20। डाउन जो आपके पास नीचे की तरफ को वर्टिकल जो डिस्टेंस है वो आपका एच होगा। तो अब एच हमारे पास है 20। 20 से अगर हम 40 को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ गया माइनस टू। ओके, वैसे ही 530 और माइनस 550, अब 530 और 550 इनको माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा माइनस ट्वेंटी, और माइनस ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी को माइन-, ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस वन। ओके, अब वैसे ही 550 से 550 को माइनस करेंगे ज़ीरो, 570 से 550 को माइनस करेंगे बच्चों तो हमारे पास आएगा 20 और हाइट भी है 20, तो इनको डिवाइड करेंगे तो ये भी बन गया 1। ओके, और वैसे ही 590 में से 550 को माइनस करेंगे क्योंकि एक्स आई अब 590 है और 550 को माइनस किया तो क्या आ गया 40 और अपॉन एच, एच क्या है बच्चों हमारे पास, एच है हमारे पास 20, तो 20 टू ज़ा और यहाँ आ गया 2। तो देखो हमारे पास वैल्यूज क्या क्या आ गई, यू आई आ गया माइनस टू, माइनस वन, वन और टू। अब क्या करेंगे हम, अब हम निकालेंगे F I U I. F I और यू आई को मल्टीप्लाई करेंगे तो एफ आई है हमारे पास, फ्रीक्वेंसी यहाँ है और यू आई हमारे पास यहाँ है, तो फ्रीक्वेंसी है ट्वेल्व, यू आई है यहाँ पे माइनस टू, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और साइन आ जाएगा माइनस का। फिर फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, माइनस फोर्टीन, एट जीरो ज़ा जीरो, एट जीरो ज़ा जीरो और फिर सिक्स वन ज़ा सिक्स, टेन टू ज़ा ट्वेंटी। तो अब बच्चों अब क्या करते हैं, जो माइनस वाली वैल्यूज है आपस में प्लस होंगी और पॉजिटिव वाली आपस में होंगी। अप साइड, अपर साइड की नेगेटिव होती है और डाउनवर्ड्स की जो होती है वो पॉजिटिव होती है। तो 24 और 14 को प्लस करेंगे हमारे पास बन जाएगा बच्चों माइनस थर्टी एट और वैसे ही ट्वेंटी, ट्वेंटी और सिक्स को करेंगे ट्वेंटी सिक्स। ओके, अब हम करेंगे टोटल। टोटल में देखो सबसे पहले तो हमें फ्रीक्वेंसी का टोटल चाहिए होता है जिसको बोलते हैं sigma F I, summation of frequency, मतलब सम ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो सम ऑफ फ्रीक्वेंसी आपके पास उतना ही होना चाहिए जितना क्वेश्चन में बोला है। देखो क्वेश्चन में 50 वर्कर्स बोले हैं तो ये जो हमारी फ्रीक्वेंसी है इसका सम 50 होना चाहिए। तो हम ऐड करके चेक करते हैं, four, four two six, six eight fourteen, fourteen और सिक्स ट्वेंटी, ट्वेंटी और जीरो ट्वेंटी, जीरो आ गया, two carry over, two three four and five, ये आ गया बच्चों हमारे पास 50। अब वैसे ही यहाँ पे अब हम करेंगे summation of F I U I. F I U I का सम करेंगे। अब इसमें देखो, देखो बच्चों माइनस थर्टी एट आपके पास बड़ा है, प्लस का ट्वेंटी सिक्स छोटा है, तो जब माइनस थर्टी एट में से प्लस ट्वेंटी सिक्स को हम माइनस करते हैं, क्योंकि दोनों ऑपोजिट साइन है तो माइनस होंगी वैल्यूज, तो हमारे पास क्या बच गया बच्चों, हमारे पास बच गया ट्वेल्व और वो भी बच गया माइनस का। तो summation of F I U I minus twelve. Okay, अब हमें निकालना है मीन।
और Mean निकालने का फॉर्मूला, सबसे पहले तो Mean को किससे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों? एक्स बार से। तो एक्स बार निकालेंगे और क्योंकि हम कर रहे हैं स्टेप डेविएशन, तो स्टेप डेविएशन में Mean निकालने का फॉर्मूला होता है A plus H bracket sigma F I U I upon sigma F I, मतलब summation of F I U I upon summation of F I. Simple way में बोलें तो sum of F I U I और upon sum of F I. Okay, तो X bar equals to A बच्चों क्या है हमारे पास? ए है हमारे पास सेवन फाइव हंड्रेड फिफ्टी, तो ए हम ले लेंगे फाइव हंड्रेड फिफ्टी प्लस, और एच बच्चों हमारे पास क्या आया था? एच है ट्वेंटी, जो वर्टिकल डिस्टेंस है क्लास इंटरवल्स का। ओके, ट्वेंटी ब्रैकेट और sum, sum of F I U I है माइनस ट्वेल्व अपॉन और फ्रीक्वेंसी का सम है फिफ्टी। तो ध्यान देना बच्चों कैसे हम इसको सॉल्व करते हैं। आपने सिर्फ जो अभी प्लस के बाद की जो ये वैल्यूज है, ये पहले आपने सिर्फ इन वैल्यूज को ही सॉल्व करना है। 550 हम वैसे ही लिखेंगे प्लस ट्वेंटी। अब देखेंगे, देखो यहाँ से ये जीरो और ये जीरो कट गई, तो हमारे पास क्या बच गया? टू मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व और अपॉन में आ गया five. Okay, X bar equals to five hundred fifty और आगे पहले इन दोनों वैल्यू को मल्टीप्लाई कर लेंगे, प्लस मल्टीप्लाई बाय माइनस क्या होता है बच्चों? माइनस ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव। अब बड़े इजीली फाइव हंड्रेड फिफ्टी को वैसे ही रहने दो, माइनस का साइन, और ट्वेंटी फोर को पहले क्या करेंगे बच्चों हम, ट्वेंटी फोर को हम फाइव से पहले, सॉरी फाइव से डिवाइड करेंगे। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर डाउन डेसिमल जीरो, फाइव एट ज़ा फोर्टी। हमारे पास आ गया बच्चों फोर पॉइंट एट। तो अब हम क्या करेंगे इन दोनों वैल्यू को, अब इनको करेंगे हम माइनस फाइव हंड्रेड फिफ्टी। फाइव हंड्रेड फिफ्टी में से हम क्या माइनस करेंगे? फोर पॉइंट एट। ओके, तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी में से बच्चों हमने क्या कर लिया, देखो माइनस करेंगे, यहाँ से बोरो किया यहाँ टेन, यहाँ से बोरो करेंगे यहाँ टेन, टेन में से एट टू, और यहाँ बचा नाइन, नाइन में से फोर फाइव, यहाँ रह गया फोर क्योंकि हमने यहाँ से बोरो किया था, यहाँ फोर और फाइव। तो बच्चों हमारे पास आंसर आ गया five hundred forty five rupees twenty पैसे, ट्वेंटी लिख सकते हैं हम इसको, ट्वेंटी पैसे। तो ये है उन वर्कर्स की डेली वेजेस का जो Mean है।
आया बच्चों समझ? आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। और ये मेथड्स जो हैं इनको अच्छी तरह से आप समझना, क्योंकि जब तक आपको ये, ये जो जो चीज़ें इसमें फाइंड आउट करनी है, जैसे ए निकालना है, यू आई निकालना है और एच देखना है, एच कहाँ पे होता है, तो ये सारी वैल्यू अच्छी तरह से समझकर तभी आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा बच्चों। अगर समझ आ गया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you so much for watching my channel.